हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my YouTube channel Arup Kumar Giri. तो देखिए दोस्तों, जितने भी यहाँ पर एसएससी के कैंडिडेट्स हैं, आज के इस वीडियो में आप सभी कैंडिडेट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स लेकर आ चुका हूँ, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के रिगार्डिंग। जिसमें सबसे पहले हम लोग ssc cgl mains के रिगार्डिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑफिशियल नोटिस यहाँ पर जारी की गई ऑफिशियल वेबसाइट में, उसको देखने वाले हैं। साथ ही साथ ssc gd answer key जो है ऑफिशियली आउट हो चुका है, बट लिंक प्रोवाइडेड नहीं है, तो उस आंसर की को आप लोग बिना लिंक के कैसे चेक करोगे उसकी ट्रिक भी आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। साथ ही साथ ssc cgl mains का जो वीकली live mock test होता है ऑली बोर्ड की तरफ से, जो बिल्कुल फ्री होता है, वो यहाँ पर लाइव हो चुका है। कैसे आप लोग Attempt कीजिएगा, लिंक कहाँ मिलेगा, सभी चीज़ों को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ ssc cgl mains के admit card के रिगार्डिंग भी एक इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाला हूँ, इसलिए वीडियो कहीं भी स्किप मत कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा। और जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं ssc cgl mains 2022 के ऑफिशियल वीकली mock test के बारे में, जो ऑली बोर्ड की तरफ से हर वीक कंडक्ट करवाया जाता है। लाखों में कैंडिडेट्स यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं, आप सभी को पता है। और ऑली बोर्ड हमेशा से एसएससी के जितने भी mock test कंडक्ट करवाता है उसमें हमेशा नंबर वन रहता है। तो आप लोगों को कैसे इस mock test को Attempt करना है, ठीक है, आप लोगों को कुछ नहीं करना है, बस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस mock test का लिंक प्रोवाइडेड करवा दिया जाएगा। मैं वीडियो खत्म होते ही आप लोग को लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पे उस लिंक पे क्लिक करना है और डायरेक्ट आप लोग जो है मॉक Attempt कर सकते हो। वो पेज लॉगिन हो जाएगा जहां से आप लोग मॉक इस mock test को Attempt कर पाओगे बहुत ही आसानी से। साथ ही साथ mock test Attempt करने के बाद आप लोग को ऑल इंडिया रैंकिंग भी प्रोवाइड की जाएगी, साथ ही साथ एआई बेस्ड एनालिसिस भी मिलेगा आप लोग को डिटेल सॉल्यूशन के साथ। आप लोग को पता है ऑली बोर्ड हमेशा से बेस्ट मॉक्स आप लोग को प्रोवाइड करता है। तो जितने भी कैंडिडेट्स यहाँ पर ssc cgl mains 2022 के हैं, फटाफट से जाइएगा और mock test को Attempt कीजिएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं सारे नोटिफिकेशंस के बारे में। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ssc gd का जो Official answer key है, आप लोग कैसे चेक कर सकते हो। जितने भी ssc gd के कैंडिडेट्स हैं, आप लोग ध्यान देना इस बात पर, ठीक है। आप लोगों को करना क्या है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग का ssc gd का Official answer key का लिंक मिल जाएगा। वहां पे आप लोगों को अपने क्रेडेंशियल्स देने हैं जो रिक्वायर्ड रहेगा, जैसे रोल नंबर और जो पासवर्ड है वो आप लोगों को पुट करना है। उसके बाद आप लोग का जो पेज है वो ओपन हो जाएगा जहां पर आपके डिटेल्स रहेंगे, लेकिन वहां पे आंसर की नहीं रहेगा। वहां पे आपको क्या करना है, लैपटॉप के माध्यम से या डेस्कटॉप के माध्यम से आपको कीबोर्ड से कंट्रोल यू प्रेस करना है, ठीक है। कंट्रोल यू प्रेस करने के बाद जो है आपके सामने जो है उसका एच टी एम एल का जो लिंक है वो पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपका अगर वो पेज ओपन नहीं होता है, वो एरर शो करता है, तो आपको उस पेज को फिर से रीलोड करना है। ऊपर में रीलोड का ऑप्शन मिल जाता है, आप लोग को पता ही है। रीलोड करने के बाद आपके सामने आपका पेज ओपन हो जाएगा। वहां पे आपको कंट्रोल एफ क्लिक करना है, ठीक है। कंट्रोल एफ ध्यान दीजिएगा। वहां पर जाकर आप लोग को S S C dot D G L M search करना है। जब आपके सामने सर्च बॉक्स ओपन होगा, उसके बाद जो है आपके पास एच टी टी पी से लेकर एच टी एम एल तक एक लिंक प्रोवाइडेड रहेगा। उस लिंक को कॉपी करके न्यू टैब में पोस्ट कीजिएगा, आपका आंसर की ओपन हो जाएगा। काफ़ी सिंपल प्रोसेस है, वीडियो को ध्यान से सुनिएगा और उसके बाद जैसे जैसे मैंने बताया है उस प्रोसेस को फॉलो करके आप लोग अपना Official answer key check कर सकते हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ssc cgl mains के रिगार्डिंग जो ऑफिशियल नोटिस यहाँ पर जारी किया गया है उसमें क्या-क्या डिटेल्स यहाँ पर दिए गए हैं। तो सबसे पहले देखिए, इन्होंने क्लियरली बता दिया है कि आपका जो है पेपर टू यानी कि जो मेंस है वो कंडक्ट होने वाला है दो मार्च से लेकर सात मार्च तक, ये सभी कैंडिडेट्स को पता है, ठीक है। अब कैसे कंडक्ट कराया जाएगा, तो पेपर टू में यहाँ पे इन्होंने कहा है कि पेपर वन को जो है दो सेशन में इन्होंने डिवाइड कर दिया है, ठीक है। पेपर वन को दो सेशन मैंने आपको पता है जो सेशन वन होने वाला है वो आपका रीजनिंग प्लस मैथमेटिक्स होगा, सेशन टू जो होगा उसमें आपका इंग्लिश प्लस जनरल अवेयरनेस होगा, ठीक है। ये दो सेशन है और इसके ही मार्क्स काउंट किए जाएंगे फाइनल मेरिट के लिए। और एक और होगा सेशन थ्री जिसमें आपका कंप्यूटर एबिलिटी टेस्ट होगा, ठीक है, कंप्यूटर एबिलिटी टेस्ट होगा। उसमें क्या करना है, आप लोग का जो क्वेश्चन आएगा कंप्यूटर का ट्वेंटी क्वेश्चंस उसको Attempt करना है, ठीक है। उसमें याद रखिएगा आपको एटीन नंबर आपको वहां पर लाने होंगे, ताकि एटीन नंबर लाने के बाद जो है आप क्वालिफाई कर जाइएगा, ठीक है। वो क्वालिफाइंग इन नेचर रहने वाला है। और इन तीनों चीज़ों को Attempt करने के बाद आपको री रजिस्टर करना पड़ेगा टाइपिंग टेस्ट के लिए। टाइपिंग टेस्ट आप लोग को पता है यहाँ पर टू थाउजेंड की रहेगा, ठीक है। और जिसमें आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, थर्टी वर्ड्स पर मिनट यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, पंद्रह मिनट का समय होगा, आराम से आप लोग टाइपिंग टेस्ट को Attempt कर सकते हो। तो ये ऑफिशियल नोटिस यहाँ पर जारी किया गया था। और बात कर लें आपका SSC Cgl mains का जो admit card है वो कब से जारी किया जाएगा, तो बिल्कुल आपका जो SSC Cgl जो मेंस का admit card है वो 20 तारीख से आपका ऑफिशियल स्टेटस जो है आप लोग चेक कर सकते हो कि कहाँ पे आपका एग्जाम सिटी और सेंटर पड़ा है, ठीक है। 20 तारीख से आप लोग चेक कर लोगे और जो आपका ऑफिशियल admit card है वो चार दिन पहले या पाँच दिन पहले से आप लोग डाउनलोड कर पाओगे। उम्मीद ये चीज़ क्लियर हो गया होगा। इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट रहेगी अनदर तो आप लोग नीचे कॉमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आप लोग रिप्लाई जरूर करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और फटाफट से जाकर जितने भी SSC Cgl mains के कैंडिडेट्स हैं नीचे ऑली बोर्ड का जो मॉक टेस्ट है उसको Attempt करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।